दोस्तों, अगर आप अपने पैन कार्ड में अपना नाम, अपने पिताजी का नाम या फिर जन्मतिथि बदलना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से हम घर बैठे अपने पैन कार्ड में करेक्शन कर सकते हैं, यानी कि अपना नाम, जन्मतिथि या फिर पिताजी का नाम बदल सकते हैं। अब तक यूट्यूब पर जो भी वीडियो आप देख रहे होंगे वो सारे के सारे पुराने वीडियो हैं। अब जो है अब पैन कार्ड अपडेट करने की तरीका जो है यहाँ पर चेंज हो चुका है। चलिए देख लेते हैं कि कैसे हम पैन कार्ड में करेक्शन करते हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, पूरा देखिएगा और फुल एचडी में देखेंगे तभी जाके आपको क्लियर दिखेगी। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि गूगल क्रोम ओपन करना है, ऑनलाइन pan correction सर्च कर लेंगे। सर्च करेंगे तो आपको दो वेबसाइट मिलेगी। सबसे पहले मिलेगी N S D L dot com, online services dot N S D L dot com. दूसरा होगा pan dot U T I I T S L dot com. इन दोनों में से कौन से वेबसाइट पर क्लिक करना है तो देखिए, पुराना जो भी आधार पैन कार्ड था वो आपका जो है U T I I T S L dot com से बनता था, तो वहाँ से इशू किया जाता था। तो अगर आपका यू टी आई वाला पैन है तो यहाँ पर क्लिक कर लेंगे और अगर आपका NSDL से बना है तो यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। अब सवाल कि कैसे पता चलेगा कि हमारा कहाँ से बना हुआ है, तो कुछ भी नहीं करना है, आपको सिंपली ऊपर वाले पे क्लिक कर देना है online services dot N S D L dot com. और जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो फिर यहाँ पर आपको बहुत सारी डिटेल्स देनी होंगी। अब इस वेबसाइट पर जो है आप यहाँ पर ही क्लिक करके अपना जो है pan correction का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। अगर नीचे वाले की बात कर लेते हैं यू टी आई पैन, तो यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप से वेबसाइट खुलेगी। अब यहाँ पर आप लोग क्लिक करके अपना pan correction कर सकते हो, लेकिन उससे पहले पता होना चाहिए कि pan correction आखिर करना कौन से वेबसाइट से है, क्योंकि दोनों ही जगह से आप नहीं कर सकते, किसी एक जगह से होगी। और ज़रूरी नहीं कि ऊपर वाले से आपने सिलेक्ट किया है तो ऊपर वाले से हो ही जाए, नीचे वाले पर भी हो सकता है वो आपको रिडायरेक्ट कर देगा। तो सबसे पहले क्या करना है कि यहाँ पर online services dot N S D L dot com पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप जो है अपना जो अकाउंट टाइप है उसको सेलेक्ट करेंगे। तो आप जो है न्यू पैन या फिर चेंज करेक्शन कर जो भी करना चाहते हैं तो सबसे नीचे में आपको करेक्शन वाली ऑप्शन मिलेगी, इस पर क्लिक कर देना है और उसके बाद अपना पूरा डिटेल्स यहाँ पर भर देना है। और फिर जैसे ही आप आगे बढ़ोगे आपका पैन नंबर देना होगा और जैसे ही आप अपना पैन नंबर दोगे तो फिर आपको ये बता देगा कि यहाँ से आपका होगा कि नहीं, और अगर होगा तो प्रोसेस आगे बढ़ेंगी, नहीं तो आपको फिर यूटीआई वाले वेबसाइट पे जाना होगा जहाँ से जाके आप करेक्शन कर सकते हो। तो अभी तो हम NSDL वाला पूरा प्रोसेस बताएंगे, लेकिन चूंकि यहाँ पर बहुत सारे लोगों के जो पैन कार्ड है ना वो NSDL के द्वारा ही जारी किए जाते हैं, बहुत पुराने लोग होंगे जिनका यूटीआई से मिलता था, तो वो वाला भी प्रोसेस किसी और वीडियो में बताएंगे। फिलहाल देख लेते हैं NSDL पर कैसे हम अपना pan correction करते हैं। तो सबसे पहले NSDL के वेबसाइट पर आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले एप्लीकेशन टाइप सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप में सबसे नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, चेंज और correction in existing PAN data या रीप्रिंट। उसके बाद कैटेगरी में आप यहाँ पर इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे। बहुत सारे ऑप्शंस वैसे तो आपको मिलेंगे, तो आप अपने हिसाब से कैटेगरी सेलेक्ट करिए। मैं यहाँ पर इंडिविजुअल सेलेक्ट करूँगा अगर आप अपना कर रहे हैं तो।
उसके बाद आपको यहाँ पर टाइटल सेलेक्ट करना है, श्री श्रीमती कुमारी जो भी हैं आप टाइटल सेलेक्ट करेंगे। टाइटल सेलेक्ट करने के बाद आप अपना लास्ट नेम देंगे, उसके बाद फर्स्ट नेम देंगे, मिडिल नेम अगर है तो वो भी आप लोगों को दे देना है। सबसे पहले लास्ट नेम, फिर मिडिल नेम, और फिर अपना फर्स्ट नेम और तब मिडिल नेम देना है, ठीक है। उसके बाद आप अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालेंगे। अगर डेट ऑफ बर्थ मान लेते हो कि आपका नाम बदलना है, मतलब नाम में अगर करेक्शन करवाना है, तो जो सही नाम आपका होगा वही यहाँ पर आप लोग दर्ज करेंगे। और डेट ऑफ बर्थ की जहाँ तक बात है तो डेट ऑफ बर्थ अगर आप सुधार करना चाहते हैं और अभी पैन कार्ड पर आपका डेट ऑफ बर्थ गलत है तो जो सही वाला डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर आप लोगों को डाल देना है। उसके बाद अपना कोई भी ईमेल आईडी यहाँ पर दर्ज करेंगे जिस पर आप कम्युनिकेट कर पाएँ। उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर कोई भी दर्ज करेंगे। उसके बाद आप भारत के निवासी हैं या फिर नहीं है उसको सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर एस पे सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप अपना पैन नंबर दर्ज करेंगे। उसके बाद आप इस टीएनसी को यहाँ पर एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद I am not a robot इस पर टिक आउट करेंगे और फिर सबमिट कर देंगे। तो इतना कुछ करने के बाद जैसे ही आप सबमिट करते हैं आपको जो है एक टोकन नंबर मिल जाता है। उस टोकन नंबर के ज़रिए आप जो है अपना यहाँ पर प्रोसेस जो है वो कंप्लीट करेंगे। तो अगर आपको टोकन नंबर मिल गया है तो उसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लें ताकि कोई दिक्कत हो तो इसी टोकन नंबर से लॉगिन करके बाद में आप जो है फिर से अपना पैन एडिट कर सकते हैं। तो अब जो है यहाँ पर नीचे में continue with PAN application form इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे अब चार स्टेज में आपका जो है करेक्शन वाला प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे ऊपर में आपको ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं कि किस तरीके से आप पैन डॉक्यूमेंट सबमिट करना चाहते हैं। तो आप digitally signed through e K Y C वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे तो ऑनलाइन आप जो है आधार ओ टी पी के मदद से अपना जो है pan correction कर पाएंगे, आधार में अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर है तो। तो यहाँ पर ऊपर वाले ऑप्शन को आप लोग सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पर जो है आपको पूछेगा कि क्या आप फिजिकल पैन कार्ड लेना चाहते हैं। तो अगर pan correction करके ऐसे ही छोड़ देना है तब तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपको पैन कार्ड नया वाला आपके एड्रेस पे मिले तो आपको यस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर फ़ी एप्लीकेबल दिखा रहा है, इसका मतलब है कि इसके चार्जेस लगेंगे। अगर आप फिजिकल लेना चाहते हो अपने एड्रेस पे तो वहाँ पर आपको चार्ज भुगतना होगा। चार्ज कितना लगेगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पैन कार्ड का जो है कुल मिला के एक सौ एक रुपया यहाँ पर लगेगा। अगर आप ई के वाई सी वाला लेते हो, फिजिकल मोड में अगर चाहिए आपको तो फिर एक सौ सात रुपया, तो कुल मिला के एक सौ छः रुपया कुछ पैसा हमें यहाँ पर देना पड़ा था। तो इसी टाइप से आपको पेमेंट करना होगा। और उसके बाद अगर आप फिजिकल नहीं लेते हो तो भी आपको पेमेंट देना ही होगा। अगर आप फिजिकल मान लो कि नहीं चाहते हो, आपको ऑनलाइन डाउनलोड कर लोगे तो ऐसे में भी आपको कुल मिला के जो है छियासठ और बहत्तर रुपये देने ही होंगे। तो बेहतर है कि आप एक सौ छः रुपये दे के आप अपने एड्रेस पे पैन कार्ड मंगा लेंगे, ठीक है। तो इसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जैसे ही सेलेक्ट करके आगे बढ़ेंगे तो नीचे में आपको देना होगा आपका अपना आधार नंबर।
आधार नंबर दर्ज करेंगे। आधार का शुरू का जो है सॉरी यहाँ पर आखिरी का चार डिजिट देना है अपने आधार का, ठीक है। उसके बाद आप जो है यहाँ पर दूसरे नंबर पर ये पूछ रहा है कि क्या आप जो है पैन कार्ड में जो फ़ोटो आएगी आपकी वो आधार वाला चाहते हो, तो यहाँ से आप लोग सिलेक्ट करोगे। नहीं तो अगर आप नहीं सिलेक्ट करना चाहते हो, नया फ़ोटो चाहते हो तो फ़ोटो फिर आपको अपलोड करनी होगी। तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे जो है फ़ोटोग्राफ जो हमारा Aadhar card में है वही हमारा आ जाए, क्योंकि ज़्यादा हमें कुछ करना नहीं उस फ़ोटो का। तो यहाँ पर आप लोगों को कंसेंट अपना दे देना है कि आपका फ़ोटो आधार वाला आ जाएगा पैन कार्ड पे। उसके बाद जो है आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। जब नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो डिटेल्स होगी वो पहले से जो कि पहले पेज पे आपने भरा था वो यहाँ पर आ जाएगी। आप यहाँ पर जो है जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे जो भी है, और उसके बाद आप अपने पिताजी का नाम, अगर आप चाहते हो कि आपके पिताजी का नाम पैन कार्ड पे आए तो आप फादर नेम सेलेक्ट करोगे, अगर चाहते हो माताजी का नाम आए तो आप मदर्स नेम सेलेक्ट करोगे। अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि फ़ोटो मिसमैच और सिग्नेचर मिसमैच वाला ऑटोमेटिक टिक आउट है तो आप इसको हटा नहीं सकते हो, तो कोई दिक्कत नहीं, आप उसको ऐसे ही छोड़ दो। उसके बाद जो है आपको करना क्या है कि आप जो है फर्स्ट नेम और लास्ट नेम अपने पिताजी का यहाँ पर दर्ज करेंगे। पिताजी का लास्ट नेम यहाँ पर दर्ज करेंगे और पिताजी का फर्स्ट नेम यहाँ पर दर्ज करेंगे। अगर आपके पिताजी का कोई मिडल नेम है तो फिर आप यहाँ पर दर्ज करेंगे। और माताजी का नाम चाहते हो पैन कार्ड पे तो आप नीचे में अपने माताजी का नाम उसी तरीके से दे सकते हो। लास्ट नेम यहाँ पर, फर्स्ट नेम यहाँ पर, और अगर कोई मिडल नेम है माताजी का तो वहाँ पर आप लोग सेलेक्ट करोगे। उसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे अब यहाँ पर एड्रेस वाले सेक्शन में, जहाँ पर अब आपको अपना एड्रेस सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अपना जो है रूम, ब्लॉक नंबर कुछ भी जो भी है वो आप यहाँ पर दर्ज करेंगे। तो अपना एड्रेस यहाँ पर आप अपने हिसाब से town, city, country name, union territory, pin code और जिप कोड, पिन कोड वही होती है, जिप कोड भी वही होती है, तो उसको आप लोग सेलेक्ट कर लोगे। और अगर आप लोगों को अपडेट नहीं करना है तब तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। आपको करना क्या है कि नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आप अगले पेज पे पहुंच जाएंगे। उसके बाद जो है आप यहां पर बदल नहीं सकते हैं, पूरा का पूरा आप Aadhar card से दे रहे हो, date of birth, identity, address सब कुछ आपका वेरीफाई होगा आधार से, तो यहाँ पर कुछ भी सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसमें क्या अटैच कर रहे हो, पैन कार्ड की कॉपी या पैन अलॉटमेंट लेटर या फिर कोई डॉक्यूमेंट नहीं दे रहे हो, इसको सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर कोई डॉक्यूमेंट नहीं दे रहा हूँ तो मैं यहाँ पर नो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लूँगा। और उसके बाद जो है उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है। नाम लिखने के बाद आप जो है हिमसेल्फ हरसेल्फ सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद आपने जो है कितने डॉक्यूमेंट इसमें अटैच किए हैं तो कम से कम एक यहाँ पर भरना होता है। और उसके बाद जो है आपको सबमिट कर देना होता है। अब चलिए यहाँ पर सबमिट जैसे ही आप करेंगे आपका जो है प्रोसेस आगे बढ़ेगा। लेकिन यहाँ पर अगर आपका कोई इशू आता है तो ऊपर में लाल इस टाइप से दिखेगा लाल दिखने का मतलब है कि आपने कहाँ गलती की है। यहाँ पर देख सकते हो पर्सनल डिटेल्स में लाल है, तो इसका मतलब है कि पर्सनल डिटेल्स में कहीं ना कहीं कोई गलती हमने करी है या फिर कुछ नहीं भरा है। कॉन्टैक्ट और अदर डिटेल्स में भी हमने कुछ गलती की है और नहीं भरा है, तो हम यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक कर देंगे और देखेंगे वापस से जाकर कि हमने क्या गलती की है। तो यहाँ पर नीचे की तरफ आ चुके हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर दिखाएगा कि कहाँ पे हमने गलती की है। और ये देख सकते हो यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर दिस फील्ड इज़ मैंडेटरी लिखा हुआ है। इसका मतलब है कि हमने फादर्स नेम नहीं भरा था तो वो हमने गलती करी थी, तो इसको भी भर देना है। तो उस तरीके से जो भी गलती आप करते हो, अगर गलती भर दिया है आपने तो फिर आपको पता भी चल जाएगा कि आपने गलती भरा है, क्योंकि यहाँ पर रेड इंडिकेशन आ जाएगी, तो उसको सुधार कर लेना है। अब उसके बाद आपको नीचे में यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हो एरर आ चुकी है, यहाँ पर बता रहा है कि हाईलाइटेड एरिया में आपको भरना ही है। तो यहाँ पर हमने प्लेस छोड़ दिया था, तो चलिए अब इसमें भी हम अपना प्लेस जो है जगह का नाम यहाँ पर दर्ज कर देते हैं और फिर सबमिट करते हैं। तो यहाँ पर हमने अपने जगह का नाम दर्ज कर दिया है और यहाँ पर आप जो है देख सकते हो एप्लीकेशन हमारा यहाँ पर सबमिट हो चुका है। और अब हमें पर्सनल डिटेल्स को वेरीफाई करना होगा। तो पर्सनल डिटेल्स वेरीफाई करने के लिए पैन, पैन नंबर आपका ऊपर में दिख रहा है, आधार नंबर यहाँ पर नीचे में देना है। शुरू का अब आठ डिजिट देना है। पहले पहले आपने आखिरी का चार दिया था, अब शुरू का आठ डिजिट यहाँ पर आपको अपने Aadhar card का दर्ज कर देना है। उसके बाद जो है आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, क्योंकि अब जो है आपको यहाँ पर नाम दर्ज करने की ज़रूरत नहीं है। पैन के हिसाब से जो भी आपका नाम है वो सब दर्ज करने की ज़रूरत नहीं है। आप here by ये सब तो आपका पहले से ही भरा हुआ है, अपना नाम जो है यहाँ पर देख सकते हो। पूरी डिटेल्स जो भी आपकी आपने यहाँ पर दिया है वो सब नीचे में दिख जाएगा। हालांकि आपके एप्लीकेशन जो है वो सबमिट कर दिए गए हैं। पूरा डिटेल्स देखने के बाद अब जो है आपको यहाँ पर पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अगर आपको लगता है कि कोई गलती आपने डिटेल भरा है तो एडिट पर क्लिक कर देंगे। तो एडिट करके आप जो है फिर प्रोसीड करेंगे। तो फिर यहाँ पर आपको पेमेंट करना होगा। पेमेंट मेथड आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पर लास्ट वाला सिलेक्ट करूँगा, online payment through bill desk, क्योंकि यहाँ से ही आप जो है अपना यूपीआई के ज़रिए भी पेमेंट कर सकते हो या क्यूआर कोड के ज़रिए भी। तो एक सौ छः रुपया नब्बे पैसा हमें यहाँ पर देना है। मैंने फिजिकल पैन कार्ड के लिए ही अप्लाई किया है कि मुझे फिजिकल पैन कार्ड हमारे एड्रेस पे मिले। तो इस टीएनसी को एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे अगला पेज आपके सामने होगा। यहाँ पर आप जो है एक सौ छः रुपया नब्बे पैसा देख सकते हो, ट्रांजेक्शन आईडी है। पे कंफर्म पर क्लिक करेंगे तो आप अगले पेज में आ जाओगे। अब यहाँ से आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप पेमेंट कर सकते हो। तो मैं क्यूआर कोड वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर एक क्यूआर कोड आ जाएगी।
और उसके बाद जो है हम अपना फ़ोन पे से इसको स्कैन करके पेमेंट कर देंगे। नहीं तो आप चाहो तो यूपीआई आईडी से भी कर सकते हो। यूपीआई पर सेलेक्ट करिए और अपना कोई भी यूपीआई आईडी फ़ोनपे, गूगल पे, किसी का भी यूपीआई आईडी दर्ज करिए। Make payment for one zero six point nine zero यहाँ पर क्लिक करिए और उसके बाद आपने जो यूपीआई आईडी दिया है उस पर एक रिक्वेस्ट जाएगी। जैसे ही रिक्वेस्ट जाएगी आप वहां से एक्सेप्ट करिए रिक्वेस्ट को और पेमेंट कर दीजिए। फिर आपका पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा फिर आपको जो है यहाँ पर सक्सेस दिखा देगा। फिर आपको प्रोसीड करना है और अब जो है यहाँ पर आधार ऑथेंटिकेशन आपको करना है। टोकन नंबर लिख के रख लीजिएगा। अब यहाँ पर आप टीएनसी को एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद जो है ऑथेंटिकेट पर क्लिक करेंगे। आधार ऑथेंटिकेशन यानी कि ई के वाई सी होगी, तो ऑथेंटिकेट पर क्लिक करिए। कंटिन्यू पर आप लोगों को क्लिक नहीं करना है, ऑथेंटिकेट करेंगे उसके बाद कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ऑथेंटिकेट पर क्लिक किया है। अब यहाँ पर कंटिन्यू विथ ई के वाई सी पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद आप जो है यहाँ पर नीचे में आप जो है आधार रजिस्टर नंबर पर जो ओटीपी गई है उस ओटीपी को यहाँ पर दर्ज करके सबमिट पर क्लिक करेंगे। अगर ओटीपी नहीं आती है तो रीजनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। तो चूंकि ओटीपी आ चुकी है यहाँ पर हमने सबमिट कर दिया है। अब कंटिन्यू विथ ई साइन यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब ये आपको रिडायरेक्ट करेगा। अब यहाँ पर अपना टीएनसी आप यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना आधार नंबर दर्ज करेंगे और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे हमने अपना आधार नंबर दर्ज कर दिया है और चलिए अब हम यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं तो हमारे आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, यानी आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी आ चुकी है। उस ओटीपी को यहाँ पर नीचे में दर्ज करेंगे और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी पर हमने यहाँ पर ओटीपी दर्ज कर दिया है और चलिए वेरीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने वेरीफाई किया और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा ओटीपी वेरीफाई हो चुका है, यानी कि हमारा जो है ई साइन कंप्लीट हुआ यहाँ से। और अब जो है यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो है एक पैन कार्ड का जो हमने अप्लाई किया है वो पीडीएफ फाइल यहाँ पर खुलने को तैयार है। अब इस पीडीएफ फाइल में जो है पासवर्ड लगी हुई है, उस पासवर्ड को यहाँ पर दर्ज करेंगे।
अब सबसे बड़ा
सवाल कि यहाँ पर पासवर्ड क्या दर्ज करना है, तो पासवर्ड आपको जन्मतिथि दर्ज कर देना है। जैसे मान लेते हैं कि अगर आपकी जन्मतिथि 5 मार्च 1990 है तो zero five zero three one nine nine zero कुछ इस टाइप से आपको अपना पासवर्ड दर्ज करना है। जैसे ही पासवर्ड दर्ज करेंगे पीडीएफ खुल जाएगी। वहां से जो है आप अपना यहां पर रेफरेंस नंबर जो सबसे ऊपर में होती है उसको लिख के रख लीजिएगा, क्योंकि इसी रेफरेंस नंबर से आप अपने पैन कार्ड की स्थिति को चेक कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं कि पैन कार्ड के स्टेटस कैसे चेक करेंगे। तो NSDL के वेबसाइट पर आ जाना है, होम पेज पे आएंगे और उसके बाद जो है आप no status of PAN application इस पर क्लिक कर देंगे तो फिर आप जो है यहाँ पर अगले पेज में आएंगे। अब यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप में आपको सिलेक्ट करना है पैन न्यू चेंज या रिक्वेस्ट।
ऊपर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर देना है। एक्नॉलेजमेंट नंबर जो है वो आपने लिख लिया होगा, अगर नहीं लिखा होगा तो फिर आपके ईमेल आईडी पे या फिर मोबाइल नंबर पर ज़रूर आया होगा ये एक्नॉलेजमेंट नंबर, उसको दर्ज करेंगे, फिर कैप्चा दर्ज करेंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे आपको डिटेल्स दिख जाएगी। लेकिन अगर आपको डिटेल्स नहीं दिखती है, नो रिकॉर्ड फाउंड आता है कुछ इस टाइप से, तो इसका मतलब है कि आप जो है अप्लाई किए हैं आपने, और आप मतलब आपने जैसे ही अप्लाई किया आप उसको कम से कम 24 से 48 घंटा बाद चेक करिए, तब जाके आपको जो है आपके पैन कार्ड की स्थिति दिखाएगी। तो नो रिकॉर्ड फाउंड के बाद जब हमने दोबारा से यहाँ पर चेक किया तो फिर यहाँ पर बताया गया कि जो हमारा एप्लीकेशन है वो अंडर प्रोसेस है प्रोटीन के यहाँ पे, क्योंकि पैन कार्ड और चेंजेस का जो है डाटा वो अंडर प्रोसेस है। तो ये एक दिन दो एक दिन बाद ये आपको दिखाएगा। उसके बाद अगर आप एक दिन बाद दोबारा से चेक करते हैं तो वो आपको बताएगा कि आपका जो है अंडर प्रोसेस है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास। और जैसे ही इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से प्रोसेस्ड हो जाता है एक से दो दिन में, फिर आपके आपके ईमेल पर जो है आपको ईमेल मिल जाता है नए पैन कार्ड का। तो चलिए अब आपको हम ईमेल भी दिखा देते हैं, क्योंकि मुझे ईमेल आ चुका है नए पास, जो नया पैन कार्ड हमारा करेक्शन हुआ था उसका। तो चलिए यहाँ पर जो है हमारा ईमेल जीमेल हमने यहाँ पे ओपन किया है और ये देख सकते हो हमारा जो है आया है तीन से चार दिन के अंदर ये आ गया है। तो यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर हमने क्लिक किया और चलिए अब नीचे की तरफ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा नया वाला जो है पैन कार्ड साथ ही दिया गया है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसमें भी पासवर्ड लगी हुई है, पासवर्ड वहीं दर्ज कर देना है अपना जन्मतिथि, और उसके बाद आप इसको ओपन कर सकते हो। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो नया पैन कार्ड है उसमें जन्मतिथि सुधार हो चुका है। हमने डेट ऑफ बर्थ ही चेंज करने के लिए दिया था, वो चेंज हो चुका है। और अब जो है फिजिकल पैन कार्ड पाँच से सात दिन के अंदर ही हमारे एड्रेस पे पहुंच जाएगी। और नीचे में इसी पीडीएफ में आपका नया वाला जो है पैन कार्ड यहाँ पर दिख रहा होगा। अब इसमें सिग्नेचर नहीं है, फ़ोटो तो आ गया है आधार वाला, लेकिन सिग्नेचर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, उस उस पर आप जो है मैनुअली सिग्नेचर करके इसको यूज़ कर सकते हो। अब देखना होगा कि जो नया वाला आता है उसमें पुराना जो सिग्नेचर था वो आता है या फिर मैनुअली हमें करना होगा। लेकिन आपका जो पैन कार्ड है वो डिजिटली साइंड होता है, इसलिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है अगर सिग्नेचर ना भी है तो। तो इस तरीके से आप अपना पैन कार्ड में करेक्शन कर सकते हो। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो चुका है, लेकिन हमने एक एक चीज़ को यहाँ पर आप लोगों को बता दिया है। और जैसे ही पैन कार्ड हमारे एड्रेस पे आती है उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो भी हम आपको देंगे कि आखिर पैन कार्ड है कैसा, फ़ोटो कौन सा है, सिग्नेचर है कि नहीं है, वो सब कुछ बताएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट करिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, थैंक यू.